तो चलनों प्यार्वंचों इस वाले सवाल को देखोर और किस वाले कॉश्चन को देखो तो कहते हैं पोजिसन पर पॉजीशन पर पार्टिकल एट एनि time टी यहां पर दीया हुआ इस इस ब पॉजीशन प्रफिंच आप आनि intensity तो यहां से जो मैं velocity time graph इस question को सही कर लेता हूँ velocity time graph हमें कौन सा इसमें से होगा speed time graph नहीं होगा तो x is equal to a cos omega t x is equal to a cos omega t displacement है तो velocity कैसे निकलेगी इसका एक वर derivative लोगा तो d over dt is equal to a cos omega t आई फिर को आता होगा a constant है cos का minus sin omega t और ये chain rule भी इसमें लगेगा तो derivative का a omega t का derivative तो minus a sin omega t और omega t का t के respect में omega तो finally minus a omega sin omega t ये इसका velocity है तो तुम अगर देखोगे चो velocity भी sin का graph है तो b is equal to minus a omega omega और sin omega t ये negative है यहाँ पर negative है तो sin का graph कैसे आता है sin का plus वाला graph तो ऐसे आता है velocity versus time तो ये time t और ये velocity तो ये किसका graph है y is equal to a sin theta गा graph है लेकिन minus sign का graph कैसे होता है तो minus sign का graph तो नीचे से start होता है ऐसे start होता है minus sin theta तो इसका मतले भी हुआ है कि जो velocity है उसका जो graph है अपना भी अपसर सही कर जाता है ये गलत है ये गलत है ये गलत है ठीक ना और अगर graph नहीं बनाना चाहते है तो यहाँसे value भी चेक कर सकते हो ठीक ना देखो ऐसे भी कर सकते हो जब समय 0 था तो velocity जो है वो निगेटिव थी और उसकी value जो है sorry जब समय 0 था टी 0 रखोगे इस equation में तो velocity 0 आ जाएगी ठीक ना और कुछ time बाद टी टाइम बाद 5 by 2 पर देखोगे तो velocity जो है साइन की value 5 by 2 तो देखोगे यहां से तो कुछ बाले से पोजेटिव भी ऑप्शन सही है थेंक यू